आज की इस क्लास में यहाँ पर हम लोग कक्षा छः की NCERT समझ रहे हैं, भूगोल विषय को समझ रहे हैं। यहाँ पर आगे हम लोग पठार स्टार्ट करते हैं। इसके पहले की क्लास में, इसके पहले की क्लास में हम लोगों ने पर्वत के बारे में पढ़ा था। अब पठार के बारे में जानते हैं कि पठार क्या होते हैं। तो देखिए, ऊपर उठी हुई सपाट भूमि होती है या आसपास के क्षेत्रों से अधिक उठा हुआ होता है तथा इसके ऊपरी भाग मेज के समान होता है। तो इसका जो ऊपरी भाग है वो किस तरीके से होता है? मेज के समान होता है। इसका जो ऊपरी भाग है वो मेज के तरीके सा होता है, उसे क्या बोला जाता है? पठार बोला जाता है, पठार बोला जाता है। इसकी ऊंचाई के बारे में आपको बताया गया था कि 4000 से 6000 की मीटर तक इसकी ऊंचाई होती है। पठार बहुत उपयोगी होते हैं क्योंकि इनमें खनिजों की प्रचुरता होती है। खनिजों की प्रचुरता के कारण ये बहुत ही उपयोगी होते हैं। साथ में आपको ये भी बताया गया था इसके पहले की क्लास में, भारत में छोटा नागपुर का पठार, भारत में छोटा नागपुर का पठार लोहा, कोयला तथा मैंगनीज के बहुत बड़े भंडार पाए जाते हैं। छोटा नागपुर नाम आपको याद रखना है। छोटा नागपुर पठार में, छोटा नागपुर पठार में कोयला मैंगनीज के, कोयला मैंगनीज लोहे के बहुत बड़े भंडार पाए जाते हैं। अगर ऊंचाई की बात करें तो इसकी ऊंचाई माध्य, माध्य ऊंचाई, ठीक है, 4000 से 6000 मीटर होती है। 4000 से 4000 से 6000 मीटर होती है। ये इसकी रेंज बताई गई है, तो आपको साथ में ये भी, ये भी याद रखना है। तो ये सारी चीज़ें हम लोगों ने पढ़ ली थी। आज हम मैदान के बारे में बात करते हैं। तो देखिए, मैदानों के बारे में, मैदानों के बारे में NCERT में बताया गया है, मैदान, मैदान समतल भूमि के, मैदान समतल भूमि के बहुत बड़े भाग होते हैं। समतल भूमि के बहुत बड़े भाग होते हैं। वे सामान्यतः, वे सामान्यतः माध्य समुद्र तल से 200 मीटर से अधिक ऊंचे नहीं होते। तो देखिए, इनकी ऊंचाई बताई गई है माध्य समुद्र तल से 200 मीटर से अधिक नहीं होते हैं, 200 मीटर की रेंज तक होते हैं। कुछ मैदान काफ़ी समतल होते हैं, कुछ उर्मिल तथा तरंगित हो सकते हैं। अधिकांश मैदान नदियों तथा उनकी सहायक नदियों के द्वारा बने होते हैं। मैदान कैसे बनते हैं, मैदान कैसे बनते हैं अगर आपसे क्वेश्चन पूछ लिया जाए तो आपको पता होना चाहिए, मैदान नदियों तथा उनकी सहायक नदियों के द्वारा बने होते हैं। मैदान नदियों तथा उनकी सहायक नदियों के द्वारा बने होते हैं। आपको ये भी पता होना चाहिए मैदान कैसे बनते हैं, तो उनकी नदियां तथा सहायक नदियों से मैदान बनते हैं। नदियां, नदियां पर्वतों के ढालों पर नीचे की ओर होती हैं, नीचे की ओर बहती हैं तथा उन्हें अपरदित कर देती हैं। वे अपरदित पदार्थ को अपने साथ आगे की ओर ले जाती हैं। अपने साथ ढोए जाने वाले पदार्थ जैसे पत्थर, बालू तथा सिल्ट को वे घाटियों में निक्षेपित कर देती है। इन्हीं निक्षेप, इन्हीं निक्षेपों से मैदान का निर्माण होता है। देखिए, हम लोग समझने का प्रयास करते हैं। यहाँ पर हम अगर मानते हैं ये क्या है, ये पर्वत हैं, ये पर्वत हैं, ये क्या है, ये पर्वत है। यहाँ से कोई नदी निकल रही है, कोई नदी निकल रही है, तो इस पर्वत के साथ जब नदी निकलेगी तो इसके साथ बालू हो गया, पत्थर हो गया, सिल्ट, ऐसे बहुत सारे कण आएंगे। और यहाँ पर घाटियाँ थी, पहले माना जाता है कि नीचे सब क्या थी, घाटियाँ थी। तो जब यहाँ ऊपर की तरफ से, जब ऊपर की तरफ से ये सारे पदार्थ बारू, बालू, सिल्ट, पत्थर ये सब आएंगे तो इन्हीं घाटियों में ये सब आ जाते हैं और यहाँ पर एक समतल भूमि का निर्माण करते हैं। इसी तरीके से, इसी तरीके से भारत में मैदान का निर्माण हुआ है, इसी तरीके से मैदानों का निर्माण हुआ है। मैदान बहुत अधिक उपजाऊ होते हैं, यहाँ परिवहन के साधनों का निर्माण करना आसान होता है, इसलिए मैदान विश्व के सबसे अधिक जनसंख्या वाले भाग होते हैं। मैदान, ध्यान दीजिएगा, मैदान विश्व के सर्वाधिक जनसंख्या वाले भाग क्यों होते हैं? मैदान विश्व के सबसे अधिक जनसंख्या वाले भाग क्यों होते हैं? क्योंकि यहाँ पर, क्योंकि यहाँ पर परिवहन के साधनों का निर्माण करना आसान होता है, ये उपजाऊ होते हैं, ये कृषि योग्य उपजाऊ होते हैं तथा यहाँ पर यातायात या परिवहन के साधनों का निर्माण करना आसान होता है, इसलिए सबसे अधिक जनसंख्या वाले होते हैं, सबसे अधिक जनसंख्या वाले होते हैं। ये भी आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है। आपसे वो बताया गया है नदियों के द्वारा बनाए गए कुछ बड़े मैदान एशिया तथा उत्तरी अमेरिका में पाए जाते हैं। एशिया में भी हैं कुछ बड़े मैदान और उत्तरी अमेरिका में भी हैं। एशिया में स्थित भारत में, भारत में गंगा एवं ब्रह्मपुत्र का मैदान, ठीक है, गंगा एवं गंगपुत्र का मैदान तथा चीन में यांगसे नदी का मैदान। तो देखिएगा चीन में यांगसे नदी बहती है, कौन सी नदी है? यांगसे नदी, यांगसे नदी, ठीक है, जो एशिया की सबसे बड़ी नदी है। और भारत में, भारत में गंगा एवं ब्रह्मपुत्र का मैदान है। अब देखिए गंगा के मैदान की अगर हम बात करें, गंगा का मैदान ये उत्तर प्रदेश साइड में सब गंगा का मैदान है, लेकिन ब्रह्मपुत्र का जो मैदान है, जो ब्रह्मपुत्र का मैदान है वो कहाँ पर आ जाएगा? वो असम साइड में रहेगा, असम साइड में रहेगा और कुछ पार्ट उसका बांग्लादेश में भी रहेगा, कुछ पार्ट उसका बांग्लादेश में भी रहेगा। तो इस तरीके से पता होना चाहिए भारत में गंगा एवं ब्रह्मपुत्र का तथा चीन में यांगसे नदी का मैदान, यांगसे नदी का मैदान है। मैदान मनुष्यों के रहने के लिए सबसे उपयोगी क्षेत्र होते हैं। यहाँ की जनसंख्या बहुत अधिक होती है, मैदानों की जनसंख्या बहुत अधिक होती है, मैदानों की जनसंख्या बहुत अधिक होती है क्योंकि मकानों के बनाने तथा खेती के लिए यहाँ समतल भूमि की प्रचुरता होती है। उपजाऊ मिट्टी के कारण, उपजाऊ मिट्टी के कारण यह भाग खेती के लिए काफ़ी उपयुक्त होता है। तो आपको ये भी याद रखना है कि मैदान खेती के लिए काफ़ी उपयुक्त होता है। भारत में गंगा का मैदान देश के सबसे अधिक जनसंख्या वाला क्षेत्र है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर आपसे मैदान को बताया गया बिल्कुल समतल होते हैं, बिल्कुल समतल होते हैं इस तरीके से। और भारत में गंगा नदी का मैदान सबसे बड़ा है, भारत में गंगा नदी का मैदान सबसे बड़ा और सबसे ज़्यादा जनसंख्या वाला क्षेत्र है। स्थल रूप एवं लोग, स्थल रूप एवं लोग, स्थल रूपों की विभिन्नता के अनु अनुरूप ही मानव विभिन्न प्रकार से जीवन यापन करते हैं। पर्वतीय क्षेत्रों का जीवन कठिन होता है, पर्वतीय क्षेत्रों का जीवन कठिन होता है। मैदानी क्षेत्रों का जीवन पर्वतीय क्षेत्रों की तुलना में सरल होता है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर बताया गया है यहाँ पर कृषि योग्य भूमि बहुत ही ज़्यादा होती है, जो मैदान होते हैं बहुत ही ज़्यादा उपजाऊ होते हैं, लेकिन पर्वतीय क्षेत्रों में ऐसा नहीं होता है। मैदान में फसलें उगाना, घर बनाना, सड़कें बनाना पर्वतीय क्षेत्रों की तुलना में बहुत ही आसान होता है। विभिन्न प्रकार के स्थल रूपों पर रहने वाले, विभिन्न प्रकार के स्थल रूपों पर रहने वाले लोगों के रहन सहन के तरीकों में कुछ अंतर होता है। तो इनके जो रहन सहन के तरीके होते हैं वो क्या होते हैं? काफ़ी अलग अलग होते हैं, काफ़ी अलग अलग होते हैं। भूकंप, ज्वालामुखी उद्गार, तूफान या बाढ़ बहुत विनाश कर देते हैं। ठीक है, तो ये प्राकृतिक आपदाएं हैं, इनसे क्या होता है? बहुत विनाश होता है। इन आकस्मिक घटनाओं के बारे में जागरूकता पैदा करके हम इनमें आने वाले खतरों को कम कर सकते हैं। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें आपको समझनी होगी। ठीक है, देखिए यहाँ पर एक प्रदूषित नदी का दिया गया है एग्जाम्पल, आपको प्रदूषित नदी का एग्जाम्पल दिया गया है। और यहाँ पर एक रस्सी से पुल बनाया गया है, इस रस्सी से बनाए गए पुल को आपको दिखाया गया है। तो इस तरीके से हम लोगों ने इस चैप्टर को भी कंप्लीट कर लिया, इस चैप्टर के भी कॉन्सेप्ट को समझने का प्रयास किया। अब देखते हैं NCERT में, NCERT में कुछ इसी से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे गए हैं, जिन क्वेश्चनों का आंसर हम लोगों को देना है। तो देखते हैं क्वेश्चन कौन-कौन से हैं। तो पहला क्वेश्चन, पहला क्वेश्चन आपसे बोला गया है प्रमुख, प्रमुख स्थल रूप कौन-कौन से हैं। तो प्रमुख स्थल रूप की अगर हम बात करें, प्रमुख स्थल रूप की अगर हम बात करें तो सबसे पहले हम बोलेंगे कि पर्वत है। सबसे पहला हम क्या बोलेंगे कि प्रमुख स्थल रूप में पर्वत है, पठार है, पर्वत है, पठार है, और तीसरा हम बोलेंगे कि मैदान है, तीसरा मैदान है। तो ये तीनों आपको याद रखने, पर्वत, पठार, मैदान प्रमुख स्थल रूप है, प्रमुख स्थल रूप है। उसके बाद आपसे बोला गया पर्वत एवं पठार में क्या अंतर है। तो देखिए पर्वत एवं पठार में अंतर की अगर हम बात करें तो पर्वत और पठार में बहुत सारे अंतर होते हैं। पर्वत और पठार में बहुत सारे अंतर होते हैं। जैसे हम बात करें तो जो पर्वत होते हैं, जो पर्वत होते हैं उनका शीर्ष, उनका शीर्ष कैसा होता है? शंक्वाकार होता है। उनका शीर्ष शंक्वाकार होता है तथा आधार काफ़ी चौड़ा होता है, तथा आधार काफ़ी चौड़ा होता है। तो ये बात आपको पता होनी चाहिए। दूसरी बात, जो पठार होते हैं वो समतल होते हैं, समतल होते हैं। इनकी ऊंचाई चार हज़ार से छः हज़ार होती है, जबकि पर्वतों की ऊंचाई, जबकि पर्वतों की ऊंचाई, पर्वतों की ऊंचाई आपको पता होनी चाहिए सिर्फ छः सौ से या छः सौ से अधिक होती है और इनकी ऊंचाई चार हज़ार से छः हज़ार के बीच में होती है। मनुष्यों के लिए पर्वत किस प्रकार उपयोगी हैं? पर्वत देखिए किस प्रकार उपयोगी हैं, क्योंकि पर्वत से बहुत सारी नदियां निकलती हैं, पर्वत से बहुत सारी नदियां निकलती हैं। ठीक है, आपको पता होना चाहिए खनिज बहुत सारे हमको मिल जाते हैं और वनस्पति से हम बोल सकते हैं कि वनस्पतियाँ, इन सभी के लिए पर्वत हमारे लिए उपयोगी हैं, मानव जीवन के लिए उपयोगी हैं। मैदानों का निर्माण किस प्रकार होता है? मैदानों का निर्माण किस प्रकार होता है? तो नदियाँ, नदियाँ तथा सहायक नदियों के द्वारा, नदियाँ तथा सहायक नदियों के द्वारा मैदान का निर्माण होता है। नदियाँ तथा सहायक नदियों के द्वारा मैदान का निर्माण होता है। नदियों द्वारा निर्मित मैदान, नदियों द्वारा निर्मित मैदान सघन जनसंख्या वाले होते हैं, सघन जनसंख्या वाले होते हैं। क्यों? इसके पहले ही आपको बताया गया क्यों, क्योंकि वहाँ पर उपजाऊ मिट्टी होती है, उपजाऊ मिट्टी होती है तथा परिवहन, परिवहन का विकास संभव होता है, यातायात का विकास संभव होता है, इसलिए वो सघन जनसंख्या वाले होते हैं। पर्वतों में जनसंख्या क्यों कम होती है? पर्वतों में जनसंख्या कम क्यों होती है? क्योंकि वहाँ का रीज़न है, वहाँ का रीज़न है कि जलवायु, वहाँ का रीज़न है कि जलवायु कठोर होती है। जलवायु क्या होती है? जलवायु कठोर होती है। जलवायु कठोर होने के कारण वहाँ पर जनसंख्या बहुत ही कम होती है। जनसंख्या के कम होने का यही रीजन है। पर्वत पठारों से भिन्न होते हैं, पर्वत पठारों से भिन्न होते हैं ढाल के कारण। हिमानी कहाँ पाई जाती है? हिमानी कहाँ पाई जाती है? पर्वतों में। हिमानी कहाँ पाई जाती है? पर्वतों में। जो बर्फ की नदियाँ होती हैं उन्हें हिमानी कहा जाता है। दक्कन पठार कहाँ स्थित है? भारत में। दक्कन पठार कहाँ स्थित है? भारत में। ठीक है, तो आपको ये पता होना चाहिए पठार कैसे भिन्न होते हैं ढालों से। हिमानी कहाँ पाई जाती है? पर्वतों में। दक्कन पठार कहाँ स्थित है? भारत में। यांगसे नदी कहाँ बहती है? यांगसे नदी कहाँ बहती है? चीन में बहती है, चीन में बहती है। यूरोप की एक महत्वपूर्ण पर्वत श्रृंखला कौन सी है? यूरोप की एक महत्वपूर्ण पर्वत श्रृंखला कौन सी है? आल्पस, आल्पस, आल्पस। ठीक है, ये आपको पता होना चाहिए। समतल भूमि वाले, समतल भूमि वाले विस्तृत क्षेत्र को, समतल भूमि का जो विस्तृत क्षेत्र होता है उसे ही हम मैदान कहते हैं, उसे ही हम मैदान कहते हैं। हिमालय एवं आल्पस, हिमालय एवं आल्पस वलित पर्वत के उदाहरण है। वलित भ्रंतोष्ट तथा ज्वालामुखी पर्वत होते हैं और ये वलित पर्वत के उदाहरण हैं। क्षेत्रों में खनिजों की प्रचुरता होती है तो पठारीय क्षेत्रों में, कैसे क्षेत्रों में? पठारीय क्षेत्रों में खनिजों की प्रचुरता होती है। जो पठारी क्षेत्र होते हैं वहाँ पर खनिज प्रचुर मात्रा में पाए जाते हैं। पर्वतों का एक क्रम है, पर्वतों का एक पर्वत श्रृंखला हम बोल सकते हैं। पर्वतों के क्रम को पर्वत श्रृंखला बोल सकते हैं, पर्वतों के क्रम को पर्वत श्रृंखला बोल सकते हैं, पर्वत श्रृंखला बोल सकते हैं कि पर्वत श्रृंखला पर्वतों का एक क्रम है, पर्वत श्रृंखला बोल सकते हैं उसे। देखिए लास्ट बोला गया क्षेत्र कृषि के लिए सबसे अधिक उत्पादक होते हैं मैदानी क्षेत्र। मैदानी क्षेत्र, मैदानी क्षेत्र सबसे अधिक उपजाऊ उत्पादक होते हैं क्योंकि वहाँ की मिट्टी बहुत ही ज़्यादा उपजाऊ होती है तथा वहाँ पर आसानी से हमें पानी मिल जाता है, यातायात के साधन बहुत ही ज़्यादा होते हैं, इसीलिए मैदानी क्षेत्र कृषि के लिए सबसे अधिक उत्पादक होते हैं, सबसे अधिक उत्पादक होते हैं। तो इस तरीके से इस चैप्टर के भी क्वेश्चन और कॉन्सेप्ट को पूरी तरीके से कंप्लीट कर लिया। इसके बाद की जो क्लास होगी वहाँ पर हम लोग आठवीं यूनिट स्टार्ट करेंगे, जहाँ पर हम समझेंगे भारत जलवायु वनस्पति तथा वन्य प्राणी। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आज ही चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और ये वीडियो शेयर कर दीजिए उन लोगों को जो लोग यूपीएससी के प्रिपरेशन करते हैं या क्लास सिक्स में है। Thank you class.